हमने सिर्फ ये देखा कि share market का रुख क्या है, share market कहां पर जा रही है, और शेयर में invest करते समय पचास हजार, पांच लाख, पचास लाख और पांच करोड़ तक इनकम का शेयर आपको भी मिलने वाला है। नहीं खरीदनी चाहिए और जिस समय मार्केट मंदी हो लोग शेयर बेचना शुरू कर देंगे। इसका मतलब हमें ये पता होना चाहिए। हाय फ्रेंड्स, हम में से बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि सर हम हमारी सेविंग को कैसे invest करें कि सबसे ज़्यादा बेहतर रिटर्न हमें मिले और हमारा पैसा भी हमारे लिए काम करें। और आपने इस वीडियो पर क्लिक किया, इसका मतलब ये है कि आप भी ये समझना चाहते हैं कि कैसे सही तरीके से निवेश किया जा सके ताकि बेहतर रिटर्न हमें प्राप्त हो। और आप जानते हैं अगर आप बैंक डिपॉजिट करते हैं तो ढाई साढ़े तीन परसेंट तक का ब्याज आपको मिलता है, fd करते हैं तो साढ़े तीन से साढ़े पाँच परसेंट का ब्याज आपको मिलता है। लेकिन ये एक रूटीन इनकम है, है ना, क्योंकि हमारी इकोनॉमी की जो इन्फ्लेशन गैप है वो इससे ज़्यादा है। जितना पैसा बैंक हमें इंटरेस्ट के रूप में देगा उससे ज़्यादा महंगाई इधर बढ़ जाने वाली है और हमारा आने वाले समय में पैसे का मूल्य घट जाएगा। इसीलिए राइट इन्वेस्टिंग में सबसे पहला जो प्रश्न होता है कि हम निवेश कहाँ करें। हम बहुत सारे लोगों को देखते हैं, कोई share market में invest कर रहा है, कोई बॉन्ड्स में कर रहा है, कोई ईटीएफ में कर रहा है, कोई mutual funds में निवेश कर रहा है। कहाँ निवेश करना चाहिए, कैसे निवेश करना चाहिए, कितना निवेश करना चाहिए, कितनी बचत करनी चाहिए ताकि वो बचत आपको फ्यूचर में एक बहुत अच्छी ग्रोथ दे और आपका फ्यूचर सिक्योर हो सके। तो आज हम बात करेंगे shares में कैसे invest करें, बॉन्ड्स में कैसे invest करें, mutual funds में invest कैसे करें और ईटीएफ में कैसे invest करें। इनमें से किसी भी ऑप्शन में अगर आप invest करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको इनका मीनिंग पता होना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं हम shares की। अब shares क्या होता है? shares होते हैं किसी भी कंपनी के शेयर जो होते हैं उसको बोलते हैं हम कंपनी की इक्विटी। कंपनी क्या करती है कि फंड रेज करने के लिए, कैपिटल रेज करने के लिए अपनी कंपनी की हिस्सेदारी पब्लिक को ऑफर करती है ताकि वो लोग उस कंपनी के बिजनेस मॉडल को समझ के, बिजनेस की ग्रोथ की पॉसिबिलिटीज़ को समझ के उसमें invest करें और जब कंपनी के शेयर की वैल्यू आगे बढ़ जाए तो वो शेयर बेचकर अच्छा प्रॉफिट कमाएं। या कंपनी के शेयर की वैल्यू के अलावा कंपनी जब हर साल एक डिविडेंड इशू करे तो उस डिविडेंड से एक रेगुलर इनकम कमाएं। इसी उद्देश्य के साथ लोग share market में invest करते हैं। तो आइए एक एग्जांपल लेता हूं। मान लीजिए कंपनी है मेटास ओवरसीज लिमिटेड, इसका शेयर है मेटास। मेटास कंपनी जिसकी आज की वैल्यूएशन 200 करोड़ रुपीस की है और ये कंपनी अपने एक्सपेंशन के लिए और ज़्यादा एक्सपेंशन के लिए कैपिटल रेज करना चाहती है, क्योंकि आपको पता है कि Metas overseas limited stainless steel modular kitchen की कंपनी है और आने वाले समय में स्टेनलेस स्टील से बने प्रोडक्ट की डिमांड तेजी से बढ़ती जाएगी। तो आप सभी को पता है कि कंपनी एक हाईली प्रॉफिटेबल कंपनी है और भविष्य में भी इसके बिजनेस के बढ़ने की अपार संभावनाएं हैं। ऐसे में कंपनी कैपिटल रेज करने के लिए मान लीजिए एक लाख शेयर मार्केट में इशू करती है और हर शेयर का जो प्राइस है वो वन रुपी पर शेयर है। फाइन, इसका मतलब कंपनी दस लाख रुपए की कैपिटल रेज करने जा रही है। कहां से? share market से। इसके लिए कंपनी आईपीओ लेकर आएगी और आईपीओ के माध्यम से जब लोग लिस्ट करेंगे उसके बाद में वो एक्सचेंज में trade होने के लिए जब शेयर जाएंगे तो वहां पर ये डिसाइड होगा कि उस कंपनी के बिजनेस मॉडल को देखते हुए, कंपनी के विजन को देखते हुए, कंपनी के प्रोफाइल को देखते हुए इन्वेस्टर कितना प्रीमियम देने को तैयार है, मतलब कितने उस शेयर की डिमांड एंड सप्लाई है। क्योंकि यहाँ पर कंपनी की जो shares हैं वो लिमिटेड हैं, कितने लोग उनको खरीद रहे हैं और बेच रहे हैं, उसी डिमांड एंड सप्लाई के आधार पर उसका प्राइस डिसाइड होने वाला है। कंपनी के शेयर का फेयर प्राइस कुछ भी हो, उसका जो बुक वैल्यू प्राइस कुछ भी हो, वहां पर जो डिमांड है और सप्लाई है उन दोनों का इक्विलिब्रियम जहां बैठेगा उसी के आधार पर डिसाइड होगा कि उस शेयर की वैल्यू क्या होगी। मान लीजिए कंपनी बहुत अच्छा प्रॉफिट कमा रही है, बहुत अच्छा डिविडेंड भी दे रही है, ग्रोथ की संभावना भी बहुत अच्छी है, तो हो सकता है उस शेयर का प्राइस दस हो जाए, पंद्रह हो जाए, बीस हो जाए, सौ हो जाए, दो सौ हो जाए, पाँच सौ हो जाए, दो हज़ार हो जाए। कंपनी का बुक वैल्यू प्राइस वन रुपी रहेगा, लेकिन जैसे जैसे डिमांड बढ़ती जाएगी, क्योंकि नंबर ऑफ शेयर लिमिटेड हैं, तो यहाँ पर उसका प्राइस बढ़ता जाएगा। अगर भविष्य में कंपनी के व्यापार के घटने की संभावना होगी तो लोग शेयर बेचना शुरू कर देंगे। इसका मतलब हमें ये पता होना चाहिए कि जिस कंपनी के शेयर हम खरीदने जा रहे हैं उसके बिजनेस में ग्रोथ की क्या संभावनाएं हैं, उस प्रोडक्ट को लेकर भविष्य में आगे बढ़ने की क्या संभावनाएं हैं, या कंपनी क्या नए नए प्रोडक्ट या प्रोजेक्ट्स अपने लॉन्च करने वाली है, या गवर्नमेंट की कौन सी ऐसी पॉलिसी आने वाली है जिसकी वजह से वो कंपनी तेज़ी से ग्रो करेगी। इन सभी तथ्यों के आधार पर हम किसी भी कंपनी के शेयर में invest करते हैं और शेयर में invest करते समय हमें कंपनी के बिजनेस मॉडल, उसके फंडामेंटल, टेक्निकल एनालिसिस, कंपनी की बैलेंस शीट, आज जो शेयर प्राइस उसका है कि कहीं ऐसा ना हो कि मार्केट वैल्यू से बहुत ज़्यादा हाई वैल्यू शेयर प्राइस की है, इन सारी चीज़ों को चेक करना होता है। और फ्रेंड्स, आपके लिए ना stock market मिलेनियर का पूरा सीरीज, पूरा कंप्लीट ट्रेनिंग कोर्स मैंने यूट्यूब चैनल पर फ्री दिया हुआ है। आप उन वीडियोस को ज़रूर देखें, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप जब आप चीज़ों को देखेंगे ना तो चीज़ें गहनता से आपको समझ में आने लग जाएंगी और आपको समझ में आएगा कि कैसे हम डिसाइड करें कि मार्केट तेज़ी पर हो उसके बावजूद भी कौन से शेयर खरीदने चाहिए, कौन से नहीं खरीदने चाहिए, और जिस समय मार्केट मंदी हो उस समय किस तरह की कंपनीज के शेयर में invest करना चाहिए। तो ये तो बात रही शेयर की, आप शेयर में invest करके भी पैसा कमा सकते हैं। दूसरी चीज़ होती है बॉन्ड्स। कई बार कंपनी मार्केट से फंड रेज करने के लिए मार्केट में इक्विटी ऑफर नहीं करती है। कंपनी कहती है हमारे बिजनेस का मॉडल बहुत ज़बरदस्त है, हम किसी को भी अपना बिजनेस पार्टनर नहीं बनाएंगे, अपनी कंपनी की इक्विटी मार्केट में सेल नहीं करेंगे। बट कंपनी को फंड रेज करना है तो कंपनी अपने बॉन्ड्स बॉन्ड्स इशू करती है और कहती है कि हमारा दस हज़ार रुपये का एक बॉन्ड है, बॉन्ड के एवज में आपका पैसा एक तरह से सिक्योर्ड है, क्योंकि आप कंपनी प्रॉफिट कमाए या ना कमाए, कंपनी आगे बढ़े या ना बढ़े, कंपनी लॉस में हो, प्रॉफिट में हो, एक्सपेंशन हो या कहीं ना कहीं डिग्रेड हो जाए, आपका जो पैसा है वो फिक्स रहने वाला है। टेन थाउजेंड रुपी पर यूनिट के हिसाब से आपको बॉन्ड है। और कंपनी क्या कहती है कि बॉन्ड अगर आप कंपनी को दे रहे हैं, कंपनी के ले रहे हैं, तो कंपनी आपको ट्वेल्व परसेंट पर एनम का फिक्स रिटर्न देगी। मतलब कंपनी का प्रॉफिट कम हो या ज़्यादा, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। तो बॉन्ड जब हम invest करते हैं तो वहां पर हमें मिलने वाला फिक्स रिटर्न हमारी इनकम होता है। और आज बहुत सारी कंपनीज fd से ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट बॉन्ड पर पे करती हैं, डिविडेंड पे करती हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप invest share market में करके, शेयर बाजार में invest करके आप रिस्क लेकर ज़्यादा प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, या आप फिक्स परसेंटेज के आधार पर ये डिसाइड करना चाहते हैं कंपनी भी अच्छी है, कंपनी की वैल्यूएशन भी अच्छी है, कंपनी का बिजनेस प्लान भी अच्छा है, तो क्यों ना मैं इसके बॉन्ड्स खरीद लूँ ताकि भविष्य में बॉन्ड को जब मैं सेल करूँ तो मेरे पैसे उतने के उतने सेफ रहें और रेगुलर मुझे इनकम मिलती रहे। तो आप बॉन्ड में invest करके भी किसी भी कंपनी से अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट जो तरीका है that is mutual funds. Friends, mutual fund का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा आपको क्लियर करता हूं। मान लीजिए आप दस कंपनीज के शेयर खरीद रहे हैं, लेकिन आपको ये नहीं पता कि कौन सी कंपनी आगे बढ़ेगी, कौन सी नुकसान में चली जाएगी, कहां आपका पैसा बढ़ जाएगा, कहां घट जाएगा। आज बहुत सारी कंपनीज पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करती है स्मॉल स्केल पर। मतलब जैसे अगर मैं बात करूं आईसीआईसीआई बैंक, एचडीएफसी, कोटक महिंद्रा, ये बहुत सारी ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो आपके लिए आपके फंड को मैनेज करती हैं। क्योंकि मान लीजिए मैं एक शेयर का एग्जांपल लेता हूं, शेयर का प्राइस है फिफ्टी थाउजेंड रुपी, पर आप तो केवल पाँच हज़ार रुपये के शेयर खरीदना चाहते हैं, पर खरीदना इस कंपनी के चाहते हैं। तो ये कंपनी क्या करती है कि म्यूचुअल फंड के माध्यम से बहुत सारे स्मॉल स्केल इन्वेस्टर्स के पैसे को इकट्ठा करके अपनी कंपनी के म्यूचुअल फंड उनको दे देती हैं और ये पैसा बड़े बड़ी कंपनीज के share market में invest करते हैं। जैसे आपने एचडीएफसी का म्यूचुअल फंड लिया और एचडीएफसी ने जो आपसे पैसा लिया और वो पैसा एचडीएफसी ने बहुत सारे छोटे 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 इन्वेस्टर्स से लिया हुआ है और उस इन्वेस्टर्स के पैसे को अपनी समझ के आधार पर, जैसे पोर्टफोलियो मैनेजर होता है ना, उसी आधार पर एचडीएफसी ने वो invest कर दिया दूसरी इक्विटीज़ में, दूसरी कंपनीज के shares में। और जैसे उनको पता होता है कि अगर आप किसी व्यक्ति को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हैं कि यहाँ पर आप अगर पैसा कमाएंगे, अगर ये पैसा कमाएंगे तभी आप पैसा कमाएंगे, तो ये अपनी कमाई को बढ़ाने के लिए उस पैसे को ऐसी कंपनी में निवेश करते हैं जहाँ से रिटर्न बहुत बेहतर मिल सकता है। इसीलिए म्यूचुअल फंड जो होता है ना, वो एक तरह से कहीं ना कहीं सेफ इन्वेस्टमेंट में आता है, क्योंकि आपका पैसा किसी एक जिम्मेदार कंपनी को दिया गया है और वो कंपनी आगे invest करेगी ऐसी जगह पर जहां उसको इनकम प्राप्त हो, और जब आपके पैसे से उनको इनकम मिलेगी तभी इनकम का शेयर आपको भी मिलने वाला है। तो म्यूचुअल फंड भी एक तरह से सेफ इन्वेस्टमेंट होती है। ज़रूरत है सही डिसिप्लिन मेंटेन करने की, सही तरीके से इसके सिस्टम को समझने की और सही तरीके से invest करने की। म्यूचुअल फंड में भी आप invest करके अच्छा पैसा कमा सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट जो चीज़ है, कहते हैं ना कि आप शेयर खरीद रहे हैं, वो इंडिविजुअल इक्विटी आपने खरीदी है। आपने बॉन्ड खरीदे हैं तो आपने एक तरह से किसी कंपनी को लोन दिया है जिसमें आपको फिक्स परसेंटेज ऑफ इंटरेस्ट मिल रही है। आपने म्यूचुअल फंड खरीदे तो आपने ग्रुप ऑफ कंपनीज के shares खरीद लिए हैं केवल छोटे छोटे हिस्सों के रूप में, है ना। और आप जैसे बहुत सारे इन्वेस्टर्स ने मिलकर एक कंपनी को रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप हमारे लिए shares खरीदिए, उसके बदले आप हमें अपने म्यूचुअल फंड दीजिए। ऐसी होता है ETF, exchange traded fund. अब ना तो हम शेयर खरीद रहे हैं, ना ही हम बॉन्ड खरीद रहे हैं, ना ही हम किसी कंपनी को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हैं जो आपके पैसे को मैनेज करे। हमने सिर्फ ये देखा कि share market का रुख क्या है, share market कहां पर जा रही है, और जिस पैमाने पर share market है उसी के आधार पर हमने डिसाइड कर लिया कि हमें नहीं पता कि किसी कंपनी का शेयर बढ़ेगा या घटेगा। लेकिन अगर मैं बात करूं निफ्टी 50 की या सेंसेक्स की, तो निफ्टी 50 में टॉप 50 कंपनीज हमेशा रहने वाली हैं। मतलब 5000 से ज़्यादा कंपनीज के शेयर इस समय मार्केट में अवेलेबल हैं। इनमें से केवल टॉप 50 कंपनीज निफ्टी 50 में आने वाली हैं। और अगर मैं बात करूं 5000 कंपनीज में से 30 टॉप कंपनीज जो हैं वो सेंसेक्स में आने वाली, सेंसिटिव इंडेक्स में आने वाली है। इसका मतलब हमें किसी इंडिविजुअल कंपनी में invest ना करके हमें share market के ग्राफ पर एक तरह से, मैं बिल्कुल लेमन लैंग्वेज बोल रहा हूं ताकि आपको बात समझ में आए, शेयर बाजार हमेशा वोलेटाइल रहता है, up and down, up and down, up and down होता रहता है, होता रहता है, और कभी ना कभी गिरता है, कभी बढ़ता है। तो हमने क्या किया, हमने किसी भी कंपनी में invest नहीं किया, किसी के शेयर नहीं खरीदे, किसी की इक्विटी नहीं खरीदी, किसी के बॉन्ड्स नहीं खरीदे, किसी कंपनी को रिस्पॉन्सिबल नहीं बनाया। हमने सिर्फ एक तरह से ग्राफ को खरीद लिया। हमने कहा कि ईटीएफ एक्सचेंज क्या कहता है कि एक्सचेंज ट्रेडेड फंड, आज एक्सचेंज ने मान लीजिए 100 पॉइंट पर trade किया, तो हमने कहा जो ये 100 पॉइंट पर trade है ना, इसी के हिसाब से प्रोपोर्शनेट रेशो में हमें ईटीएफ दे दीजिए। अब ये ईटीएफ अभी और बताऊंगा आपको डिटेल, आप समझेंगे। अब आपको क्या करना है, आपको रेगुलर ईटीएफ खरीदते जाना है। share market कितनी भी बार डाउन आ जाए, कितनी भी बार अप आ जाए, कितनी भी वो सारे रिकॉर्ड तोड़ के पार हो जाए और कितने भी सारे रिकॉर्ड तोड़ के नीचे आ जाए, ध्यान रखिएगा share market अगर हम 1981 से कंपेयर करेंगे तो आपको हमेशा बढ़ती हुई ही दिखाई देगी। मतलब उसका ग्राफ चाहे कितना भी अप एंड डाउन आए, फाइनली उसका ग्राफ ऊपर ही जाना है। इसका मतलब यदि 1981 में आपने 100 रुपये यूनिट के हिसाब से अगर ईटीएफ खरीदा होता तो आज उस ईटीएफ का प्राइस पचास हज़ार रुपये की एवरेज लगभग चल रही है, मतलब कितने गुना हो, हो गया होता। इसका मतलब आपको क्या करना है, आपको ईटीएफ में निवेश करना है, क्योंकि कोई भी कंपनी प्लस माइनस होती रहे, वो टॉप 50 कंपनीज में केवल वही कंपनी जाएगी जो सबसे बेस्ट परफॉर्म करेंगी। तो आपने उस बेस्ट परफॉर्मेंस वाली कंपनीज के ग्राफ का टॉप ग्राफ खरीद लिया आपने एक तरह से। अब जैसे जैसे ग्राफ बढ़ता जाएगा आपका पैसा बढ़ता जाएगा। अभी प्रॉब्लम क्या है, जैसे ही share market गिरती है लोग घबरा जाते हैं कि भाई मेरा पैसा तो घट गया। अगर आप सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान करते हैं, अगर आप एस आई पी करते हैं, मान लीजिए सौ रुपये की यूनिट के हिसाब से आपने दस यूनिट खरीदी थी, हज़ार रुपये यहाँ निवेश किए थे, तो आज वो आपके पचास हज़ार के हिसाब से पाँच लाख रुपए हो जाने वाले थे। मतलब आप हर बार यहाँ पर दस यूनिट हर महीने हर महीने खरीदते गए, खरीदते गए, खरीदते गए, बिना ये देखे कि आपका पैसा बढ़ रहा है, घट रहा है, बढ़ रहा है, घट रहा है। फ्रेंड्स अगर घट रहा है तो आपको उसी रेशो में क्वांटिटी भी तो ज़्यादा मिल रही है। मैं कहता हूं कि अगर एक की चीज़ का यूनिट प्राइस 500 हो गया है, फाइन। और आपका जो प्राइस था पहले वो 2000 था, अब वो घटकर 500 हो गया। तो 500 की वैल्यू पर आपको मिलने वाली क्वांटिटी भी तो ज़्यादा होगी। मतलब अगर रेट घट गया है तो उतने ही पैसे में आप ज़्यादा चीज़ भी तो खरीद पा रहे हैं, मतलब आपके पास जो यूनिट पॉइंट्स हैं वो ज़्यादा होंगे। इसका मतलब एक्सचेंज ट्रेडेड फंड जब हम में invest करते हैं तो हम आसानी से अपने पैसे को ग्राफ पर लगाते हैं। कोई फर्क नहीं पड़ता कि 50 टॉप कंपनीज कौन सी हैं। आज से 10 साल पहले 50 टॉप कंपनी कोई और थी, आज कोई और है और भविष्य में कोई और होने वाली है। ठीक उस तरह से टॉप 30 कंपनी जो हैं वो आज से 20 साल 30 साल पहले कोई और थी, आज कोई और है, भविष्य में कोई और होंगी। तो एक्सचेंज कहता है कि आप हमसे एक्सचेंज के ग्राफ पर invest करो, जो भी ग्राफ चल रहा है, और भविष्य में हमेशा ग्राफ बढ़ेगा ही, ये एक बिल्कुल निश्चित बात है। अब ये ईटीएफ हम कहाँ कहाँ खरीद सकते हैं? एचडीएफसी का ईटीएफ, एचडीएफसी ने बना लिया एचडीएफसी का 50 या बैंक 20, इस तरह के ईटीएफ बने हुए हैं। इसके अलावा निपॉन इंडिया ईटीएफ, इसके अलावा कोटक एनवी ट्वेंटी ईटीएफ। एनवी ट्वेंटी मतलब टॉप ट्वेंटी कंपनीज की नेट वैल्यू जो है उसके हिसाब से उन्होंने ईटीएफ डिजाइन कर दिया कि उनको मतलब नहीं है पचास टॉप कंपनीज, उनमें से पहली जो बीस टॉप कंपनी है, अब कौन सी होंगी, कोई सी भी हो, जो पहले टॉप बीस में बनी रहने वाली कंपनी, केवल उन्हीं के आधार पर वो डिसाइड कर लेंगे कि हमारा पैसा इसमें invest है। जब वो बीस की बीस कंपनी ऊपर जाएंगी तो आपका पैसा बढ़ेगा और वो नीचे जाएंगी तो ऑटोमेटिकली आपका पैसा घटेगा नहीं, क्योंकि आप ग्राफ के हिसाब से invest कर रहे हैं। फाइन। इसके अलावा मोतीलाल ओसवाल ईटीएफ नेक्स्ट फिफ्टी, मैंने कहा था कि टॉप फिफ्टी कंपनीज बनी रहेंगी, लेकिन कंपनी तो पाँच हज़ार से भी ज़्यादा है, तो अगली जो पचास है, पहली टॉप पचास के बाद दूसरी जो पचास टॉप कंपनी है, मतलब एक से लेकर सौ तक में पहले पचास छोड़कर पचास से सौ तक जो कंपनी है उनके ईटीएफ पर invest करना, या बैंक टॉप मोस्ट ट्वेंटी बैंक्स के ईटीएफ में invest करना, आईसीआईसीआई पोटेंशियल बारह ट्वेंटी टू ईटीएफ, ऐसे बहुत सारे ईटीएफ हैं। आप गूगल पर सर्च कीजिए बेस्ट ईटीएफ इन इंडिया, तो आपको बहुत सारे ईटीएफ्स के नाम आ जाएंगे। और ईटीएफ के केस में हम क्या कर रहे होते हैं, हम ग्राफ को खरीद रहे होते हैं। तो फ्रेंड ईटीएफ को समझने के लिए एक बार हम लोग गूगल पर सर्च करते हैं सेंसेक्स टुडे। आज का सेंसेक्स क्या है, आज का सेंसिटिव इंडेक्स हमें क्या बताता है, आज का सेंसिटिव इंडेक्स है बावन हज़ार चार सौ अस्सी मान लेते हैं, ठीक है। और आप देखेंगे ये वन ईयर का है, हमने यहाँ पर चार्ट कितना खोला है, वन ईयर का। तो पूरे एक साल की ड्यूरेशन में ये बावन हज़ार चार सौ से कैसे बढ़ा और घटा होगा। देखिए यहाँ बहुत कम था, यहाँ बावन पचास हज़ार के आसपास था, फिर बढ़ा और बढ़ता चला गया, ऐसे ही बढ़ता घटता बढ़ता घटता हमेशा रहा। यहाँ पर ये अप आ गया, फिर ये और डाउन आया एक साल में, फिर और अप आया, फिर डाउन आया, फिर अप आया, फिर डाउन आया, फिर अप आया, फिर डाउन आया, फिर अप आया, है ना। तो अगर आप ग्राफ देखेंगे तो यहाँ पर आप ग्राफ चाहे कितनी भी बार चेक कर लें, फाइनली आपको लास्ट में बढ़ता हुआ ही मिलेगा। ऐसी अगर हम आप देख लेते हैं इसको पाँच साल का देख लेते हैं ग्राफ हम, तो पाँच साल के ग्राफ में बीस हज़ार से शुरू हुआ था, बीस हज़ार चलते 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 यहाँ पर क्या आ गया, पचास हज़ार के आसपास आ गया। यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो कहाँ से शुरू हुआ था, मतलब अगर मैक्सिमम चार्ट आप शो कर लेंगे तो मैक्सिमम चार्ट हमारा दो सौ ग्यारह से शुरू हुआ था, दो सौ ग्यारह से बढ़ते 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 कई बार घटा बढ़ा घटा बढ़ा और कहाँ पहुँच गया, इक्यावन हज़ार बावन हज़ार पहुँच गया। इसका मतलब यदि आपने यहाँ पर सौ यूनिट खरीदे होते, फिर आप हर महीने सौ यूनिट खरीदते आते खरीदते आते खरीदते आते, तो बीस साल में आपके पास सौ गुना में बीस गुना में बारह, तो बारह दूनी चौबीस, चौबीस सौ यूनिट आपके पास हो जाते हैं, चौबीस हज़ार यूनिट आपके पास हो जाते हैं। उस चौबीस हज़ार यूनिट की वैल्यू क्या हो जाती? उस चौबीस हज़ार यूनिट की वैल्यू आप इस तरह समझें कि बावन हज़ार अगर सौ यूनिट के सौ पे चलने के बाद बावन हज़ार हो गए तो चौबीस हज़ार यूनिट की वैल्यू क्या होती? इसका मतलब अगर आप ईटीएफ खरीदते हैं तो आप एक तरह से इंडेक्स में invest कर रहे हैं, आप निफ्टी में invest कर रहे हैं, तो निफ्टी में invest कर रहे हैं तो share market जहां भी जाने वाली है वो हमेशा बेटर होने वाली है। मतलब पिछले दस वर्ष की अपेक्षा अगले दस वर्षों में share market आपको आगे ही बढ़ती मिलेगी, चाहे कितनी भी डाउन आ जाए। इसीलिए आप ईटीएफ में invest करके भी अपने पैसे को सेफ एंड सिक्योर्ड कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा रिस्क कहाँ होता है? सबसे ज़्यादा रिस्क होता है shares में, और वो भी जब जब आप सही नॉलेज के बिना invest करते हैं। वॉरेन बफे कहते हैं ना कि losing money in stock market is near to impossible. Share market में पैसा डूब जाए ऐसा बिल्कुल नियर टू इम्पॉसिबल है। नियर टू इम्पॉसिबल का मतलब है डूबने की संभावना तो हो सकती है, लेकिन कब होगी? जब आपके पास सही नॉलेज ना हो, सही इन्फॉर्मेशन ना हो, आपको सही स्टडी ना किया हो, बेसिक इन्फॉर्मेशन आपके पास ना हो और आप ठीक तरीके से इन्वेस्टिंग की टिप्स को ना समझते हो। तो यहाँ पर हमें करना क्या है, आप जो भी इनकम जनरेट करते हैं आप अपनी इनकम का दस से बीस परसेंट हर महीने सेव करो और सेव करने के बाद उसको invest करो। मतलब invest जो आपको करना है आपकी इनकम का दस से बीस परसेंट। एग्जाम्पल बताता हूँ, मान लीजिए आपकी इनकम पचास हज़ार रुपये पर मंथ है तो पचास हज़ार का दस परसेंट पाँच हज़ार से लेकर दस हज़ार रुपये तक, पाँच से दस हज़ार रुपये पर मंथ आपको invest करना है एस आई पी के रूप में। अभी S I P systematic investment plan, share market घटे या बढ़े, आप अपना गोल बनाएं कि मुझे अगले पाँच साल में अपना फंड कितना इंक्रीज करना है, अगले दस साल में मेरा क्या विजन है, या दस साल बाद मेरे क्या प्लान है एजुकेशन को लेकर, घर को लेकर, गाड़ी को लेकर या शादी को लेकर। आप अपनी प्लानिंग के हिसाब से डिसाइड करें कि आप कितना पैसा पर मंथ invest करें ताकि आपको मिलने वाला रिटर्न बेहतर हो। अब उसको किस रेशो में invest करें, तो हर एक व्यक्ति का फार्मूला अलग होता है। मैं आपको अपना फार्मूला बता रहा हूँ, जितनी ज़्यादा रिस्क बेयरिंग कैपेसिटी आपके पास होगी उतना ज़्यादा प्रॉफिट से कमाने की भी संभावनाएं होंगी, और जितना कम आप रिस्क लेंगे उतना प्रॉफिट भी कम होने वाला है। तो मैं तो अपनी इनकम का फिफ्टी परसेंट स्टॉक में invest करता हूँ, मतलब shares में invest करता हूँ, थर्टी परसेंट सेफ जगह बॉन्ड्स में प्लस ईटीएफ में invest करता हूँ, और ट्वेंटी परसेंट और अलग रिसोर्सेज में invest करता हूँ। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, इसको हम म्यूचुअल फंड में भी बोल सकते हैं। हर एक व्यक्ति का अलग अलग रेशो है, पर जनरली जो रेशो चलता है वो इस बात पर डिपेंड करता है कि आप कितना रिस्क ले सकते हैं और कैसे आप invest कर सकते हैं। पर इंपॉर्टेंट बात है, सही लर्निंग के बाद ही आप सही अर्निंग कर सकते हैं। इसीलिए स्टॉक मार्केट मिलियनेयर की पूरी सीरीज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बिना किसी चार्ज के मिलने वाली है। लेकिन आप ये समझ लीजिए वो वैल्यू ऑफ इन्वेस्टिंग फिफ्टी थाउजेंड रुपी का कोर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। आप उसको स्टडी ऐसे ही करें जैसे आपने पचास हज़ार रुपये खर्च किए हैं, और उन पचास हज़ार को share market में invest करें ताकि वो पचास हज़ार पाँच लाख, पचास लाख और पाँच करोड़ तक जरूर पहुंचे। यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आप सभी के सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।